हलो एब्रीवन वेलकम टू एच्पी कॉंपिटिटीटीव एकजाम आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे तो हमिरपूर बोर द्वारा पोस्ट कोड 887 क्लर्क की जो एड्मिट कार्ड है और लीज कर दिये गए हैं आपका एकजाम होगा 29 अगस 2021 को ठीक है 29 अगस 2021 को एकजाम होगा सुबर का सेशन है मौर्निक सेशन है यह एकजाम होगा आपका बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे और कुछ एक मैसिज आ रहे थे परसनली वर्टसेप पे कि हम जो है अपनी आईडी और पासवर्ड जो है मिरवोर बौर्ट की आईडी है उसे भूल चुके है तो अपना जो अईडिमिट कार्ड है वो किस तरी के से हम receive कर सकते है किस तरी के से आउनलोड कर सकते है क्योंब ही email ID पे भी पासवर्ड जो हमारा अचैशन है वो नहीं आया हो है तो मैं इसे वीडियो में आपको बता द यहां पर दीगा आपका application ID, name of candidate, father name, यहां पर roll number है आपका और examination center जो आपको allot किया गया है वो, अगर आप अपनी ID और password भूल चुके हैं तो आपको यहां से देखना होगा अपना application number, ठीक है, जैसे आप इसको mobile open करोगे ना, इस PDF को, तो आपके mobile में जो PDF viewer है, उसके उपर search का option आएगा, वहाँ पर आप अपना नाम सर्च करोगे, तो directly जो है, आपके name के उपर आपको यह लेकर चल जाएगी PDF और उसके आगे आपको इस त्रिक के से application ID जो है, देखने को मिलेगी, यह application आपको ID जो है, आपको वहाँ से copy करनी है, तो इसी से जो है, आप बाद में अप email ID और अपना जो password है, भूल चुके हैं, आप यहाँ पर देख लेते हैं, कितने candidate को जो है, जो आपके admin card है, वो लाउट हुए है, तो यहाँ पर देखेगा, 27,909, यानि लगवग मान के चले हम, 28,000 बच्चे ठीक है, तो इसमें जो है, टोटल मिलाके 14 पोस्टे थी, किया गए है, जो जारी किया गए है, जिन बच्चों को वो है, 27,909, ठीक है, तो इतने candidate जो है, इस प्रिक्षा को देंगे, अब हम देखते हैं, कि download किस तरिक के से करना है आपने, तो Chrome के उपर मैं आपको ले चलता हूँ, तो देखेगा, हम आगे हैं, हमिरपूर बोर्ड क की website पे, ठीक है, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि अगर आप अपनी login ID और password अगर भूल चुके है, हमिरपूर बोर्ड की website का, तो किस तरिक के से आपको admit card जो है, वो download करना है, तो जब आप हमिरपूर बोर्ड की website widget करोगी, तो make sure कि आप इसे Google Chrome में open करें, और साथ के साथ ज ठीक है, login उनके लिए है, जिनको ID और password पता है, तो अगर आपका login ID है आपके पास, तो simply login किजिएगा, वहाँ पर आपको अपना admit card देखने को मिल जाएगा, ठीक है, अगर आपके पास ID और password नहीं है, तो आप जाएंगे application status के उपर, इसके उपर आप जैसे click करेंगे, तो जो PDF मैंने provide कराई है, इससे पहले, ठीक है, वो चाहिए traffic inspector की हो, clerk की हो, कोई भी आपका exam हो, ठीक है, अगर आपने आपको ID और password भूल चुके हैं, आपको admit card डाउनलोड करना है, तो आप इसी तरिक के से जो है, डाउनलोड कर सकते हैं, अलांगी दो तरिक के और हैं, वह भ application ID, जैसे हमने application ID डाली, search करेंगी, तो यह नए जो page है, इस तरिक के से आपके सामने आ जाएगा, यहाँ पर आपका name होगा, सबसे पहले, कौन से post के लिए आपने apply किया है, आपका examination center, कौन से district में alert हुआ है, आपको fish दे दी है, ठीक है, यहाँ पर roll number आपको मिल जाएगा, school का नाम मिल जाएगा, duration मिल जाएगी, कब से कब आपका exam होगा, उसी के नीचे देखेगा, यहाँ पर download admit card, ठीक है, इसके उपर आप simply click करोगे, यह उन बच्चों के लिए है, जिनने नहीं पता किस तरिक के से download किया जाता है, ठीक है, बहुत सारे मुझे comment आ रहे थे, message आ रहे थे, कि हम अपना जो ID और password है, भूल चुके हैं, कि इस तरिक के से download करना है, देखेगा, अब यहाँ पर दवारा जो है, दो option आपको मिल जाएगे, admit card के लिए, एक तो आधार card और दूसरा application ID, तो आप तो या तो चाहे तो आधार card number डाल सकते हैं, या जो है application ID जो है, आपको यहाँ पर दवारा से fill करनी होगी, तो आप यहाँ पर application ID डालिएगा, इस तरिक के से, और जैसे आप search पर click करोगे, तो एक OTP send किया जाएगा, आपके register mobile number के उपर, ठीक है, जो आपने mobile number register किया होगा, जब यह आपने phone बरा था, तो वहाँ पर जो है, एक आपको OTP दिया जाएगा, तो OTP जो है, आप यहाँ पर fill करते हैं, OTP, OTP फिल करने के बार, download admin card पर आपको click करना है, और आपका जो admin card है, और इस तरिक के से video format में जो है, आपके सामने आ जाएगा, ठीक है, उसके बाद आप इसे print कर सकते हो, अब यहाँ पर देखीगा, दो चीजे है जैसे ही आप application status पर जाओगे, जिस तरिक के से OTP आया था भी, जो OTP वाला option आया था इससे पहले, हो सकता है कि आपके पास वो mobile ही ना हो, ठीक है, वो mobile number ही ना हो, जो register mobile number है, आपके होगी कि हमार पास तो mobile number भी नहीं है, register, तो हम कैसे download करें, तो Indian government की एक application है, जिसका नाम है DG Locker, ठीक है, सभी ने सुना होगा, I think इसका नाम, DG Locker एक application है, जो कि केंदर सरकार की है, उस application को download कीजिएगा, वहाँ पे register कीजिएगा, अपने original आधार कार्ड के साथ, ठीक है, जो आपका original आधार कार्ड है, उसके साथ वहाँ पे register कीजिएगा, उसके बाद जो है, आप पर भी अलग लग department है, तो हिमाचल का जो करमचारी चायन आयोग है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश टाफ सेलेक्शन कमिशन है, उसका अलग से आइकोन आपको वहाँ पे मिलेगा, उसके उपर आप क्लिक करोगे, तो उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही option है, download admit card का, ठीक है, तो वहाँ पे कुछ भी नहीं मांगता हो, ना application ID मांगता, आपका, ना register mobile number मांगता, ना आपकी ID, password कुछ भी नहीं मांगता, directly वहाँ से download हो जाते हैं, अगर आपका अधार card सेम है, जो आपने provide कराया है, हमिरपूर बोड के अंतर, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है